इस बार इस क्षेत्र का वोटर वोट डालने से पहले सौ बार सोच रहा है।
साढ़े सात सौ किसान शहीद हुए, बीजेपी सरकार में ही तो शहीद हुए।
बहुत लोग हैं चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, सिर्फ हमारे मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं।
हमारे पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी ने जमींदार खात्मा किया था और गन्ने का भाव बढ़ाया था। ऐसे प्रधानमंत्री हो ही नहीं सकते। हम उनके पोते का जयंत जी को वोट देंगे।
इस वक्त लोकसभा के रण में हम पहुंचे हैं बागपत, वो बागपत जिसे चौधरी चरण सिंह की विरासत कहा जाता है, जो किसानों का गढ़ कहा जाता है, जो जाट बहुल भी है, जातिगत समीकरण भी है, किसान बहुल भी है और यहाँ की सियासत अपने आप में कई तरह के संदेश देती है और कहा जाता है कि बागपत का जो संदेश है वो बहुत दूर तलक जाता है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का ये क्षेत्र काफी अहम है। हमारे साथ कुछ लोग हैं, उनसे बात करेंगे कि बागपत का मुद्दा क्या है, बागपत का मूड क्या है और बागपत का जो मतदाता है वो क्या सोचता है। लोगों से बात करते हैं, उनसे समझेंगे कि आखिर इस चुनाव में कहाँ ये बागपत का मूड क्या कहता है। बागपत में चूंकि समीकरण सारे इस बार बदल चुके हैं, पहले जो चौधरी साहब उधर थे अभी इधर आ गए हैं। जयंत चौधरी के बीजेपी के साथ जाने में क्या समीकरण बदला और क्या मुद्दा इस बार बागपत का?
समीकरण तो पहले वाला ही है, जो लोग हैं वो पूरे बीजेपी के साथ जुड़े हुए हैं, मोदी जी के साथ जुड़े हुए हैं। मोदी जी के ऊपर ही बहुत वोट जयंत को करेंगे। और मेन मुद्दा जो है यहाँ पे जो है विकास का ही है। बागपत जो अभी पिछड़ा हुआ है, उत्तर प्रदेश के काफ़ी सारे इलाके जो व्यापार की दृष्टि से अच्छे चल रहे हैं, अभी जैसे जैसे कनेक्टिविटी बढ़ रही है तो उस हिसाब से बागपत का विकास भी बढ़ेगा, यही हम आशा करते हैं।
और चूंकि ये किसान बेल्ट कहा जाता है, ऐसे में आपको लगता है किसानों के लिए इस सरकार ने काम किया?
हाँ, लगता है, बिल्कुल लगता है।
लगता है, तो अभी चौधरी चरण सिंह जो कल तक अखिलेश के साथ थे, अभी मोदी जी के साथ हैं, उनके इधर से उधर जाने में कोई माइंडसेट चेंज हुआ, कोई परिवर्तन हुआ, कोई समीकरण बदला?
नहीं, कोई नहीं बदला, बिल्कुल बीजेपी को वोट दे।
बीजेपी को वोट जाएगा।
जी।
तो देखिए यहाँ पे चूंकि और लोग हैं, उनसे बात करते हैं, क्या समीकरण यहाँ का, क्या मुद्दा?
ये मुद्दा है किसानों का कोई काम नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। किसानों की शहादत भूल गए जयंत चौधरी भी। साढ़े सात सौ किसान शहीद हुए, बीजेपी सरकार में ही तो शहीद हुए।
ये तो कह रहे हैं बहुत काम हुआ
क्या काम हुआ है बताओ, क्या गिनवाओ ना किसानों के लिए। क्यों किसान फिर बॉर्डर पे, क्यों उनके लिए किले को गाड़ी जा रही, बॉर्डर लगाए जा रहे हैं, उन्हें बॉर्डर पार नहीं किया जा रहा। ये भी तो बीजेपी सरकार है।
कहाँ किसानों के गन्ने का पेमेंट गन्ने का पेमेंट कहाँ किसानों का?
और कहाँ ये
किसानों की आय कहाँ दुगनी होगी बताओ?
लाल टोपी samajwadi party के समर्थक हैं आप, है ना? चलिए ठीक है, वो कोई बात नहीं। लेकिन जयंत चौधरी जो कल तक आपके साथ थे, आज वो उनके साथ हैं, तो जाटों की बात तो वो भी करते थे, यही बात है, अब वो चुप हैं। क्या उनके उधर जाने के बाद आपको लगता है आपका पलड़ा हल्का हो गया भैया? अब जाट
नहीं नहीं नहीं, भारी है उनके जाने।
नहीं नहीं, हमारा पलड़ा हल्का नहीं हुआ, हमारा भारी हो गया। हमने उन्हें जिंदा करा।
ये कह रहे
पहले 2017 में चुनाव लड़े, एक विधायक आया हमारे साथ मिलकर चुनाव लड़े, सात नौ विधायक आए। और अब की बार अगर हम अलग होकर चल रहे हैं, हम भी अब भी सात सीट दे रहे थे, लेकिन सात उन्हें कम लगी, दो ज्यादा लगी और दोनों हारेंगे, खत्म हो जाएगी कहानी।
वो तो कह रहे हैं हमने चौधरी साहब को भारत रत्न दे दिया, किसानों का सम्मान कर दिया, और इसीलिए वो कह रहे हैं तो
चौधरी चरण चौधरी चरण सिंह अपने आप में खुद भारत रत्न है।
हाँ।
भारत रत्न की ज़रूरत नहीं थी, वो खुद भारत रत्न है। क्या चौधरी साहब का वो भाजपा नहीं थी जब जब बंगला खाली हुआ, जब लट बजाया हाथरस में, जब जयंत चौधरी पर लट बजाया, जब भाजपा नहीं थी, जब किसान साढ़े सात सौ किसान शहीद हो गए तब भाजपा नहीं थी, तब कहाँ थी वो बीजेपी?
और बीजेपी उन्हें टिकट दे रही।
बताओ।
जब भाज जब भाजपा के जो किसानों के नेता हैं मेन जयंत चौधरी, उन्होंने कुछ सोच समझ के तो निर्णय लिया होगा जो बीजेपी के साथ गए। वो इसलिए तो बीजेपी के साथ गए, उन्होंने कुछ सोच समझ के निर्णय लिया होगा कि हमारा बीजेपी के साथ जाने में हित है, किसानों का हित है, यही सोच करके तो वो बीजेपी के साथ गए।
बताइए, उनको लगा कि यहाँ घाटे का सौदा है, किसानों का हित कैसे होगा, वो उधर चले गए।
सुनो, घर अगर उन्हें लगा हित है, उनके जाने के बाद भी किसानों का धरना प्रदर्शन चल रहा है, वो क्यों समाप्त नहीं कराया? जयंत चौधरी अगर वहाँ गए तो अपनी बात क्यों नहीं मनवाई? क्यों जो है उनका धरना समाप्त नहीं करवाया? सड़कों पे ऐसा तो बाघा बॉर्डर पे भी बांध नहीं लग रहा जैसा सड़कों पे यहाँ बॉर्डरों पे जो है प्रशासन ने जाम लगा रखा, किसान को घुसने नहीं दे रहा।
ठीक है, आपको भी लगता है यहाँ पे जयंत के उस तरफ जाने के बाद कुछ समीकरण बदला?
हाँ, समीकरण बदला है। जो आजकल बीजेपी में टूटती वो पूरी हो गई है, क्योंकि जाट दो समाज में बटा हुआ था, कुछ आधा बीजेपी में था और आधा आरएलडी के साथ में था, और अब एकजुट हो गए हैं। तो उससे सारे मतलब किसान का मेरे वर्ग के लिए काम हुआ है। किसान का मेरा वर्ग एक साथ जुट हो गया है और एकजुट होने के बाद में ही एक शक्ति प्रदर्शन होता है, और जो कि वो हो चुका है, उसमें कहीं भी संशय नहीं है। अभी जैसे मेरे भाई ने कहा कि किसानों के लिए क्या किया है, अभी किसानों के लिए बिजली फ्री की गई है। क्या किसी गवर्नमेंट में हुई है बिजली फ्री? नहीं हुई है। अभी बिजली फ्री हो गई है,
नहीं, बिजली अभी कहाँ फ्री हुई है? घोषणा ही तो हुई है,
घोषणा होने से
आप आप घोषणा नहीं हुई है, आप
घोषणा ही तो हुई है।
घोषणा होने से
नहीं नहीं,
देखो बिजली का बिल,
क्या होता घोषणा होने से क्या हो?
घोषणा हुई है, फ्री नहीं हुई है।
घोषणा तो इन्होंने बहुत पहले करी थी।
फ्री हो गया है किसानों का। आप ट्वेल्व के बिल नहीं आ रहे हैं, ट्वेल्व के बिल नहीं आ रहे हैं, आप जाके देख सकते हैं।
दो लाख दो लाख नौकरी की घोषणा करी इन्होंने, पंद्रह लाख की घोषणा
किसानों से पूछो, हम किसान हैं, हमसे पूछो।
मूल रूप से ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है जिसमें हम खड़े हैं, यहाँ की हवा में चौधरी साहब को महसूस किया जाता है। प्रश्न ये उठता है, ये देश की जो सल्तनत होगी उसका चुनाव है। आज जो हालात बदले हैं, जैन जी की क्या मजबूरियाँ रही होंगी ये तो वो जानते हैं, लेकिन मूल रूप से जो हमारा उनका 22 में गठबंधन था वो एक नेचुरल गठबंधन था। आप लोग भी, बौद्धिक जगत के लोग भी, मीडिया के लोग भी जयंत चौधरी जी के इंटरव्यू देख रहे होंगे। मैं देख रहा था एक नेशनल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, वो कह रहे थे हमारे हमने विचारधारा नहीं बदली है, तो इसका मतलब ये गठबंधन कोई गठबंधन तो है नहीं। अब बहुत जिस तरह का एक आजकल माहौल बनाया जा रहा है ये उसके कारण है। जहाँ तक किसान
घा, घाटा तो इसमें समाजवादी पार्टी का भी है ना, अगर उनका साथ छोड़ा तो अभी वो कह रहे हैं कि हम तो हम अभी बहुत से गांव में गए, जाट थे या अलग समुदाय के किसान थे, वो कह रहे हैं जहां जयंत है हम वहां हैं, तो इसमें पीछे तो आप रह गए।
देखिएगा, हमारी जो पार्टी है चौधरी चरण सिंह की जो राजनीतिक और बौद्धिक विरासत है उसका प्रतिनिधित्व करती है, साफ सी बात है। और उनकी विरासत का लगभग लगभग निन्यानवे प्रतिशत हिस्सा समाजवादी पार्टी के साथ है और हम ही उनके राजनीतिक उत्तराधिकारी हैं। अगर हम आप लोग मैनिफेस्टो उठा के देखें तो हमारा जो मैनिफेस्टो होता है उसमें किसान केंद्र बिंदु होता है, ठीक है। और बार-बार ये कहने के बावजूद भी हम यहाँ बहुत अच्छी फाइट करेंगे।
लेकिन ये तो बताइए फाइट कैसे करेंगे? फाइट ऐसे करेंगे। हाँ अच्छा, ये कुछ कहना चाह रहे हैं।
हाँ, ऐसा है, हम लोग मान लिया किसी पार्टी विशेष के सपोर्ट करते हैं, हमारे मन में भी वो है, हमारे दिल में भी वही है, और आज उसे मान लिया हमने सपोर्ट कर दिया और कल को जाके वो दूसरी पार्टी में जाना तो वो तो अपना स्वार्थ सिद्ध कर लेंगे, हमारा क्या है बताइए, हमारा क्या है?
तो अभी वो अगर अपना स्वार्थ सिद्ध किया उन्होंने, इसमें आप कह रहे हैं कि हमारा क्या, तो अभी आपका वोट किधर?
हमारा क्या है, हम किधर जाएं बताओ?
आपका उन्हीं के साथ रहेगा या आप, आप उनके खिलाफ?
हमारा हम हम, हम भाई उन्होंने तो माइंड सेट कर लिया, हमारा माइंड सेट कैसे हो जाएगा इतनी जल्दी? हम कैसे लोक दल से बीजेपी और बीजेपी से सपा, सपा से बसपा कैसे चले जाएंगे? कोई नहीं जाने का बस।
लेकिन लेकिन राजनीति में चूंकि यहाँ तो कोई किसी का नहीं है।
राजनीति इसलिए तो है, राजनीति में यही तो बात है, खड़ेगा इस बार इस क्षेत्र का वोटर वोट डालने से पहले सौ बार सोच रहा है करना क्या चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट, नहीं ए, एक चीज यही देखिए, यही वोटर कंफ्यूज है।
नहीं नहीं, कंफ्यूज नहीं है। वोटर सारा आरएलडी के साथ है और पहले भी आरएलडी के साथ थे, अब बीजेपी से गठबंधन होने के बाद में मजबूती आई है।
चाचा सुनिए, आप ही के साथ खड़े हैं, कह रहे कोई कंफ्यूजन नहीं है, बताइए।
और हाँ जी।
मैंने जो बात कही ना, पहले इन्हें भी सोचना पड़ेगा, ये वास्तव में आरएलडी के साथ होंगे। कल तक तो बीजेपी की ये बुराई कर रहे थे, अब इनके मन में कैसा आ जाएगा बीजेपी के बारे में, ये बताऊं।
नहीं तो ऐसा तो कोई दल बचा ही नहीं ना जो इसके साथ नहीं था और उसके साथ चला गया। भाई आप पिछला चुनाव नहीं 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 आप उन्नीस का चुनाव देखिए, मायावती और अखिलेश थे, क्या गेस्ट का कांड हुआ, क्या क्या एक दूसरे ने किया, साथ आ गए। अभी मायावती अलग है, ये दोनों साथ में आ गए, फिर वो अखिलेश के साथ, तो ये तो
तो हमें तो सोचना पड़ेगा इसके बारे में। अभी यहाँ की जनता भी बिल्कुल सेट नहीं है और उसके बारे में अभी टाइम है। पहले तो कैंडिडेट का यहाँ पे अभी फाइनल नहीं हुआ, कैंडिडेट का फाइनल होगा उसके बाद देखेंगे जो आदमी होगा।
कोई कंफ्यूजन है क्या वोटर को? वोटर के मन में कंफ्यूजन है?
बहुत लोग हैं चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। सिर्फ हमारे मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं।
कोई नहीं है।
देखिए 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 देखिए, अभी एक बहुत बड़ा, सुनिए सुनिए, ये जो भारतीय जनता पार्टी और लोकदल का गठबंधन है, ये अपने आप में यहाँ बयां कर रहे हैं, यहाँ लोकदल लड़ रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वाले फूल की बात कह रहे हैं, वो पता नहीं मशीन में वो सिंबल ही नहीं मिलेगा। तो रोज झगड़े हो रहे हैं, रोज क्लैश हो रहा है, रोज आप भी सुन रहे होंगे कि दोनों जो दल साथ आए हैं उनके दिल नहीं मिले।
हमारे पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी ने जमींदार खात्मा किया था और गन्ने का भाव बढ़ाया था। ऐसे प्रधानमंत्री हो ही नहीं सकते। हम उनके पोते का जयंत जी को वोट देंगे।
अच्छा, वो चाहे कहीं भी जाए आप उनके साथ हैं।
हाँ, हम उनके साथ हैं।
ये लीजिए, ये ये एक बड़ी बात है, आपके साथ थे तो वो इधर थे, अभी उधर है तो वो उधर है।
बिल्कुल ये अपना मत हो सकता है, बिल्कुल ठीक है।
सबसे बड़ी बात है, सबसे बड़ी बात है, अभी सपा में कोई कैंडिडेट ही डिक्लेयर नहीं हो पा रहा है, जो अपने कैंडिडेट को नहीं अभी चूज कर पा रहे हैं कि बागपत से लड़ेगा कौन।
ठीक,
आप ये देखिए, अभी तक मनोज, मनोज चौधरी की बात चल रही थी, अभी, अभी जो नया नाम आ गया है अमरपाल शर्मा जी का, तो अभी तो यही कंफ्यूजन में है कि अभी करना क्या है, क्या करना है।
कंफ्यूजन बहुत है समाजवादी पार्टी।